6 जनवरी 2030, विश्वास की घोष्णा मैं घोष्णा करता हूँ कि मैं विशेश, असाधारण और अलोकिक हूँ मैं अपनी जीवन पर विश्वास की विरासत की घोष्णा करता हूँ मैं घोशना करता हूँ कि मैं आने वाली पीडियों के लिए आशिरवाद संग्रहित करता हूँ मेरा जीवन उत्कृष्टा और अखंटता द्वाराचीन ही थै क्योंकि मैं सही चुनाव कर रहा हूँ और विश्वास के कदम उठा रहा हूँ दुसरे लोग मेरा अनुसरन करना चाहेंगे परमीश्वर की प्रचुर्ता आज और प्रदी दिन मेरे जीवन को घेरे हुए है या मेरी घोशना है दिव्य स्वास की स्विकारोक्ती संसार की जोती मैं हूँ मेरे जीवन में कोई अंधेरा नहीं है जीवन की आत्मा का नियम मुझ में कारी कर रहा है मेरे जीवन या शरीय के किसी भी शेत्र में मृत्यू नहीं है मैं आनंद, शांती, प्रेम और दया से भरा हुआ हूँ मैं लगातार परमीश्वर की आत्मा से भरा रहता हूँ आलिलूया मेरे पास वह होगा जो मैं कहूंगा ईश्व के नाम में मैं मजबूत हूँ, मैं स्वस्थ हूँ, मैं धन्य हूँ, मैं धन्य हूँ मैं शक्तिशाली हूँ, मैं अभिशिक्थ हूँ, मैं स्वतंत्र हूँ मैं इश्वर का प्रिय हूँ, मैं इश्वर और मानोजाती का कृपा पात्र हूँ, मैं वही बोलता हूँ जो मैं देखना चाता हूँ, ना कि जो मैं देखता हूँ, मैं एक अनमोल बीज हूँ, मैं अपने इश्वर के घर में अच्छी जमीन पर लगाया गया हूँ, मैं अपन में रस और हरे रंग से भरा हुआ हूँ और बुड़ापिन में भी मैं ताजा और फलता फूलता रहूंगा मेरा पत्ता मुर्जाता नहीं है और जो कुछ भी मैं करता हूँ वह ईशु के नाम में सम्रिद होता है चीजे हमेशा मेरे लिए ईशु के नाम में काम कर रही है मैं मसी ईशु में हर आध्याद्मिक आशिरवात का प्राप्त करता हूँ मैं एक आत्मा हूँ, मेरी आत्मा में एक अंतर्मन है मेरी आत्मा और मेरा अंतर्मन एक बहुत एक शरीर में रहते हैं मेरी आत्मा मेरे अंतर्मन को निर्देश देती है, मेरा अंतर्मन सुनता है, प्राप्त करता है और मेरे शरीर को निर्देश देती है और मेरा शरीर पालन करता है इश्वर के नाम में मैं अपने शरीर से बोलता हूँ इश्वर का अविनाशी जीवन मेरे जीवन में हमेशा स्पष्ट और व्यक्त होता है मैं अपने शरीर के हर विवरण के लिए जीवन बोलता हूँ मैं अपने मनभाव से बात करता हूँ परिपूर्ण बनो मसी के मनभाव की तरह और मैं तुम्हें परमिश्वर के वचन से संड्रे कित होने की आगिया देता हूँ मैं अपने स्न्यायू और नसों से जीवन बोलता हूँ मैं अपनी मास पेशियों और स्न्यायू बंदन को ताकत बोलता हूँ मैं अपने दिल से जीवन शक्ती बोलता हूँ मैं अपने फेफडो और उतको से समादी मेंटिलेशन और परफ्यूजन अनुपात बनाये रखने के लिए बात करता हूँ मैं अपनी किड्नी, लिवर और अगनाशे को पूर्नता बोलता हूँ मेरे खून की हर कोशिका में जीवन है मेरी हड्डिया, जोड और काटिलिच, संड्रेकित, मजबूत और ड्रिड है मेरे पूरे उपरी और निशले अंग उतकरिष्ट रूप से कारी करते है मेरी आंखे स्पष्ट रूप से और पूरी तरह से देखती है और मेरे कान काम करते हैं बहतरीन मेरी त्वचा एक नवजात शिशु और ईश्वर की सुन्दर्ता की तरह चिकनी और स्वस्थ है मेरे बालों के रोम कस गए हैं मैं अपने बालों को स्तिर रहनी की आगया देता हूँ और जहां व्रिद्धी की आवश्यक्ता होती है मैं अपने रोम में विकास छोड़ता हूँ मेरे दांत, मसूडे, जबडे की हड्डियां और तंत्रिका और रक्त की आपूर्ती सभी स्वस्थ मजबूत और परिपूर्ण है मेरे सभी हॉर्मोन और निरोकेमिकल ट्रांस्मिटर एक दुसरे के साथ पूर्ण सामंजस में है और अपने कारियों को सामानी रूप से निश्पादित कर रहे है मेरा पाचन तंत्र निगले गए सभी काहद्य बदार्तों को पचाने अवशोशिक करने और आत्मसात करने में सक्षम है और चया पचय अप्षिष्ट उत्पात नीमित रूप से उत्सरजित होते है मैं खाने, तकनीक, मीडिया, शितिलता, गफशक, आलस्य, अथिक नींद, सुस्ती और बादिकारी खरिकदारी में सभी प्रकार के व्यस्वनों द्रवी धातुमान को कैद करता हूँ और मसी की आग्यकारिता में लेता हूँ जैसे इश्यू वैसा ही मैं इश्वर ने जो कुछ भी बनाया है वह मेरे लिए जीवन और चंगाई है इसलिए खादिय पतार तो धूल, जानवरो, आधी अलर्जी का मुझ पर कोई अधिकार नहीं है इश्वर ने मुझे इन सारे चीजों पर अधिकार दिया है मेरा प्रजनन तंत्र परियाप्त मात्रा में और अच्छी गतिशीलता वाले शुक्राणों का उत्पादन और जमा कर रहा है मेरा प्रजनन तंत्र समय पर अंडे की कोशिकाओं का उत्पादन कर रहा है जन्म तक भृून की रक्षा और पोशन कर रहा है मेरे शरीर का हर अंग, हर कोशी का पूर्णता में कारी करता है जिसके लिए ईश्वर ने इसे कारी करने के लिए बनाया है और मैं मेरे शरीर में किसी भी प्रकार की खरावी और विकृती को एश्व के नाम पर मना करता हूँ आमिन मेरा संपूर्ण मानो शरीर रचना विज्ञान, चया पचाय और शरीर क्रिया विज्ञान मसी इशु में परिपूर्ण है महिमा, आलिलुया, आमेन पिता इश्वर, मुझे प्यार करते हैं, मुझे पता है, मैं जानता हूं पुत्रीश्वर मुझे प्यार करता है, मुझे पता है, मैं जानता हूँ